Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में एक इंटरेस्टिंग डील हम यहाँ पर देखेंगे, ladies clothes and gents clothes tailor. तो यहाँ पर एक टेलर जी हैं, उन्होंने अपने कपड़े सिलने की जो डील है वो डील से कर लगाई है। और इस डील का क्या चीज़ें हैं, किस तरीके का कपड़े आप सिलवा सकते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। यानी कि इनका जो मेन बिजनेस है वो कपड़े सिलने का है। अगर आपको कपड़े सिलवाने हैं तो इनके दुकान पर जा सकते हैं, अपना मेजरमेंट देकर कपड़े सिलवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग ये है कि ये OneCoin का पेमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं और उसके बदले में कपड़े को सिलकर दे रहे हैं। तो आइए देखते हैं डील का डिस्क्रिप्शन, कितने परसेंट OneCoin ले रहे हैं, ये सारी जानकारी यहाँ से हम देखते हैं। तो इनका डिस्क्रिप्शन है, ये वोमेन सूट, कुर्ता पजामा, ब्लाउज इत्यादि सीते हैं और जो मैन के उसमें है पैंट्स, कुर्ता पजामा वगैरह ये सिल कर देते हैं। डील की स्पेसिफिक टर्म्स कंडीशन देखते हैं। यहाँ पर 70% OneCoin और 30% इंडियन कैश एक्सेप्ट किया जाता है। तो यहाँ पर 70% OneCoin ये एक्सेप्ट कर रहे हैं और 30% आप इसको इनको इंडियन कैश दे सकते हैं। एक कूपन की वैल्यू 1000 इंडियन कैश है, यानी कि एक हज़ार रुपये की यहाँ पर आप डील लगा सकते हैं। एक हज़ार रुपये में जो भी कपड़े सिलवाने हैं आप सिलवा सकते हैं, जिसमें से आपको सात सौ रुपये OneCoin में देने होंगे और तीन सौ रुपये जो है INR में पेमेंट करना होगा। इनका एड्रेस अगर हम देखें तो एड्रेस की डिटेल यहाँ पर है, गजरोला बिजनौर का ये इनका एड्रेस है और साथ में मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है। जो टाइमिंग है नौ बजे से आठ बजे तक है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में इन्होंने दिया है कि आप कूपन बाय करने से पहले एक बार मर्चेंट से कांटेक्ट कर लें। तो ये यूपी बेस्ट की डील है। अगर आप यूपी बेस्ट में कहीं पर भी रहते हैं और अपने OneCoin का इस्तेमाल करके टेलरिंग की सर्विस लेना चाहते हैं तो इनके इनसे एक बार कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको वहाँ पर टेलरिंग की सर्विस मिल जाएगी। यहाँ पर अगर हम देखें तो डिलीवरी की इंफॉर्मेशन रिडीम एट लोकेशन है, यानी कि आपको इनके पास ही जाना होगा, वहीं पर ये सर्विस मिलेगी। आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर नहीं कर सकते। कूपन आपको बाय करके रिडीम करना होगा। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मर्चेंट के द्वारा दी जाएगी। लगभग हंड्रेड कूपन अवेलेबल हैं, अभी तक एक भी कूपन सेल नहीं हुआ है और ये डील जो है 20 मार्च 2022 तक वैलिड है। तो अब आप 2024 तक वैलिड है। अब आप 2024 तक टेलरिंग की सर्विस ले सकते हैं। नरेश कुमार जी टेलर का नाम है। तो यही थी कम इस नई इंटरेस्टिंग डील की इन्फॉर्मेशन। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें।